नए अफ़तार में आ रही है मरुती सुजुकी आर्टो बिलिंग एडवांस फीचर्स और होने वाला है एकदम ए अपग्रेड डिजाइन भारतिय बजार के लिए मरुती सुजुकी अपनी न्यू जनरेशन आर्टो को तयार कर चुकी है हाली में कमपनी ने इस काड़ी का ब्रोचर बारतिय बजार में लौंच करा है खबरों के मताबिक दोस्तों कमपनी नए साल के मौखे पर अपनी न्यू जनरेशन आर्टो को लौंच करने वाली है कमपनी जन्वरी के महीने में इस काड़ी की बुकिंग चालू करेगी आप इस गाड़ी को 10,000 रूपे मात्र राशी दे कर अपने ले बुक करवा सकते है मानचारा है बारतिय बजार में आने वाला न्यू जनरेशन आर्टो का नया मोडल पूरी तरीके से रिडिजाइन करा गया है इसमें आपको कई सारे न्यू चेंजिस और अपडेट्स देखने को मिलेंगे साथ ही साथ एक पावरफुल माईलिज वाला CNG इंजन भी देखने को मिलेगा अगर हम दोस्तों गाड़ी की कीमत की बात करें तो आने वाली न्यू जनरेशन आर्टो अपनी कीमत के लिए सबसे ज़ादा जानी जाती है तुकि मारुती सुजुकी के आर्टो कम कीमत में बेस्ट प्रोड़क्ट देती है इसी के चलते दोस्तों गाड़ी की किमत तक्रीबन 3-4 लाग रुपे रहने की संभाब नहीं बताई जारी है भारतिय बजार के लिए New Generation R2 का डिजाइन दोस्तों पुरी तरीके से चेंज हो चुका है कामपनी ने इस काड़ी को हेट एक प्लेटफॉर्म को मोडिफाइड करके मरुटी 2022 R2 का लुप दे दिया है गाड़ी में आपको पुरी तरीके से एक शांगल बॉक्सी और एक क्रोसोवर लुप डिजाइन देखने को मिलेगा गाड़ी के अगर हम फ्रेंट और रेयर की बात करें तो गाड़ी के फ्रेंट को पूरी तरीके से री डिजाइन करा गया है जिसमें आपको फ्रेंट में नए पोजेक्टर हेड लेम सेटप और सुजुकी की नई क्रोम प्रिटेट गिरिल देखने को मिल जाएगी और नीचे की तरफ आपको इंटिग्रेटिट फोग लेम्स और डूल टून बंपर देखने को मिलेगा और दोस्तो गाड़ी के गरम रेर में आते हैं तो इसमें आपको न्यू जनरेशन आल्टो का नया लोको और LED टेल लेम्स का आटोमेटिक सेटप देखने को मिलने वाला है साथ इसाथ ये गाड़ी शांदा साइट्स के प्लेट्स और जबदस 15-16 इंच के अलोई वीज के साथ आएगी जो के गाड़ी के लुक को और भी जबदस दिखाबाने में मदद कर रहे है साथ इसाथ दोस्तों गाड़ी डूर टोन एक्स्टीरियर्स और कई सारे नए कलर विकल्प के साथ लॉंच करी जा सकती है जिसमें आपको येलो, ग्रीन, रेड और वाइट जैसे डूर टोन गलर शामिल होने वाले है साथ इसाथ दोस्तों फीचर्स भी गाड़ी के काफी अपग्रेड हो चुके है कार के इंटीरियर में भी आपको कई बदलाफ देखने को मिलेगे नई 2022 मारूती आर्टो में स्मार्टफोन इंकनेक्टिविटी के साथ नया टस्क्री इंफोटेमेंट सिस्टम सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लेश्टर के साथ देखने को मिलेगा साथ इसाथ इसमें आपको वॉइस कमान नेविगेशन एफटर काफले जैसी सारी सुविदाय देखने को मिलेगी साथ इगाड़ी की शानदा न्यू इंटिरियर थीम भी दे गई है जो की डूल टोन लेधर फिनिश के साथ आएगी इसमें आपको जबदस अम्बीशन लाइटनिंग, पावर स्टेरिंग वील और सेफटी के तौर पर डूल फ्रंट टेर बैक्स, ABS के साथ, EBD और कई सारे पार्किंग सेंसर के साथ, दो पार्किंग कैमरा, फ्रंट और रेर मेज आपको स्टेंडर सेफटी के तौर पर न्यू ज़नरेशन आर्टो में देखने को मिलने वाले है इतना ही नहीं दोस्तों, गाड़ी में आपको पावर्फुल फीचर्स के साथ-साथ, एक जबदस माइलेज वाला इंजन भी देखने को मिलेगा पुष्टी हो चूटी है कि न्यू ज़नरेशन 2022 आर्टो में माना जा रहा है कि नई आपको 1.1 लीटर का 3-cylinder K10 Dual Jet Petrol Engine दिया जा सकता है जो कि शानदार 110 BHP की पावर प्रदान करपाने में सक्षम होगा गाड़ी में आपको Start-Stop बटन देखने को मिलेगा साथ न्यू ज़नरेशन Company Fit CNG Kit देखने को मिलेगी जिसके चलते गाड़ी का माईलेस तो और आम से दोस्तो 20-30 KMPL के पार जाएगा दोस्तो बाहरती बजार में ये गाड़ी अपने नए रंग रूप विकल्ब के साथ लौंच करे जाएगी वो भी नए साल के 2022 जनवरी के अंत में या तो फरवरी की शुरुवात में और इसकी शुरुवाती कीमत दोस्तो तीन लाग से शुरू होगी जो कि टॉप मोड़ा 6 लाग रुपे तक जाने की संभाव ने बताई जारी है तो दोस्तो अपनी रह अपनी जगे के नाम हमें कमेंट सेक्शन में लिके जरूर बताईगा अगर आप भी इस New Generation R2 का Design Concept डेक के इसको खरीदने में इंटरस्टिड है अपनी रह अपने कमेंट में लिके जरूर बताईगा आपको इस New Generation R2 कैसी लगी क्या आप इसको खरीदना जाएंगे इस वीडियो के लाइक कीज़ेगा दोस्तों और जितना हो सके वीडियो को आम आद्में तक शेयर कीज़ेगा बिलते हैं से किसी नई गाड़ी के साथ अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद